में शाज हो सकता है कि आप समझ बूच से ना काम करके कुछ अप्रत्याशित करें जिससे आपके मन को खुशी मिलें, किन्तु थ्यान रहे कि ऐसा ना हो कि कोई ऐसा नूत्सान हो जाए जिसके लिए आपको पच्ताना पड़ें, अपनी योग्यता पर भरोसा रखें और किसी क भी बात के कारण इतना प्रभावित ना हो कि आपके आत्म विश्वास में कमी हो, अपने आपको हर प्रिस्थिती में सहयमित बनाए रखें, आज किसी नए व्यक्ती से मुलाकात हो सकती है, जो आपके लिए मत्वपूर्ण साबित होगी, यह बदलाव का समय है, रिष्टो में नई शुरुआत होने के योग है, किसी रोमांटिक रिष्टे की शुरुआत हो सकती है, प्रोफेशन, कोई नया प्रोजेक्ट हाथ लग सकता है, जिसका आप कुछ समय से इंतजार कर रहे थे, लब, किसी नए रिष्टे की शुरुआत हो सकती है, आज, याद रखें कि अपने रिष्टों में आपका आत्म सम्मान बना रहे हेल्थ, स्वास्थिय को लेकर चिंतित ना हो, मन में शांती और संतुष्टी की भावना बनाए रखें, सिहत अच्छी रहेगी रिषाज अपने मन की बात अवाश्य व्यक्त करें, आपके विचार सही दिशा में जा रहे हैं, कमी केवल आपके आत्म विश्वास में है, उसे संभाल ले तुम्हें आसानी से स्फलता मिलेगी दूसरों से अपने आई धियाज के बारे में विचार विमर्ष करें किन्तु अपने विचारों को भी मत्तु दें, अपने आपको किसी से कम ना समझें, आपके पास संसाधन की कमी नहीं है, अनुभव के साथ आपका आत्म विश्वास भी बढ़ जाएगा प्रोफेशन, किसी बड़े की सलहा से ही कोई नया काम आरंब करें, आज नए व्यापार का प्रस्तावा सकता है, लब प्रियाजनों के साथ आज अच्छा समय विताएंगे, अपने लिए भी थोड़ा समय अवाश्य निकाले, अपने व्यक्तित्व का निखार करेंगे तो प्रिष्टों में घराई बढ़ेगी हेल्थ, स्वास्थे सामान्य रहेगा, यदी किसी रोग से परिशान है तो उससे निजात के लिए तनाव कम करें और किसी अच्छे डॉप्टर से सलहा करें, मिथोनाज काम में मन नहीं लगेगा, यदी अपने काम से उप गए हैं तो जिस काम में रूची हो उसके लिए नेमित रूप से थोड़ा समय अवश्य निकाले, इससे मन और मस्तिश्क तरो ताजा रहेगा, और नए लोगों से भी मिलने का मौका मिलेगा, सामाजिक मेल जो के नजदीक है, थोड़ा ब्रेक ले और फिर उस पर नए जोश से काम करें, लब यदी अविवाहित हैं तो रिष्टा ढूंढने के लिए तनावपूर्ण स्थिती न उत्पन करें, कभी कभी देर होना आपके हित्मे होता है हेल्थ, स्वास्थिय का ठ्यान रखे, शरीर से उतना ही काम लेज जितनी उसकी क्षमता हो नहीं, तो यह रोब को निमंतरन देने जैसा होगा। दस्तावेज अच्छे से जाचले, यदि अहव्यवसाय साचेदारी में है, तो सावधान रहें और सभी कार्यवाही लिखित में करें, ऐसा ना हो अंजाने में आपका नुकसान हो जाए, अपनी जिम मेदारियों को अंदेखा ना करें, प्रोफेशन, कार्यक्षेत्र में अ अच्छा समय बिताने का मौका मिलेगा, आपको कोई नया प्रपोजल आ सकता है, किसे आप मना नहीं कर पाएंगे हेल्थ, स्वास्थे सामान ने रहेगा, किन्तु बदलते मौसं के कारण कोई रोग परिशान कर सकता है, सिंगाज अपनी उर्जा व्यर्थ चिन्ताओं में लगाने की बजाए उसे सकारात्मत कार्यों में लगाएं, लाभ होगा, किसी रिष्टे को लेकर परिशान है तो उससे संबध्यत निर्णय को नर्टाले नहीं तो यह और कश्ट दायत हो जाएगा, यदि किसी के लिए मन में भावनाएं हैं तो उन्हें व्यक्त अवाश्य करें, परिस्थिती के अनुकूल होने का इंतजार करें, आज विद्यार्थियों को अथिक मिहनत करनी पर सकती हैं, अपने लक्षे तक पहुचने के लिए, प्रोफेशन, कार्यक्षेत्र में किसी निर्णय को लेकर अलहा करें नेल्थ, सिहत का थ्यान रखें, चिन्ताओं के कारण अपनी सिहत पर असर ना होने दें, मेडिटेशन, योग और प्राणायाम आपके लिए बहुत लाबकारी रहेगा कन्या आज का तिन मिश्रित फलदाई रहेगा, परिस्थिती में यदि कोई परेशानी बनी हुई है तो वह जल भी हल हो जाएगी अपने मन में कोई नकारात्मत भाव ना आने दें, काम में पूरा फोकस बनाए रखें, व्यवसाय के लिए आज का दिन बहुत लाबकारी रहेगा, इसका पूरा फायदा उठाएं, परिस्थिती में अपने आपको स्थिर बनाए रखें, प्रोफेशन, कायक शेत्र में अंतजार करें, अच्छी सेहत बनाए रखने के लिए आपको निरंतर प्रयास करने की आवश्यक्ता है, अपनी रोग प्रतिरोधक शम्ता बढ़ाए नहीं, तो बदलते मोसम में रोग परिशान करेंगे, पुला आज मन में असंतोष की भावना बनी रहेगी, मित्रों से मेल जोल करने का मौका मिलेगा, फिर भी मन में एक खाली पंसा मजूस हो सकता है, थोड़ा समय मेडिटेशन में बिताए, इससे आपके मन को शांती मिलेगी और अथ्याक्मिक प्रक्ति के लिए भी आए एक अच्छा कदम है, विद्यार्थियों को पढ़ाई में इध्यान देने की आवश्यक्ता है नहीं, तो भविश्य में परिशानी हो सकती है, कमपटीशन परीक्षा के लिए थोड़ी और मेनत की जरूरत है, प्रोफेशन अपने लक्षे को पाने के लिए थोड़ी और मेनत की आवश्यक्ता है, अपने विचारों में स्थिर्टा लाने का प्रयास करे, लब, आज परिवार के साथ कहीं भूमने की योगना बना सकते ह किन्तु थ्यान रखे कि यह आपके काम पर कोई असर ना डाले हेल्थ, स्वास्थे सामान में रहेगा, तनाव और चिन्ता के कारण सेहत में कुछ परिशानी हो सकती है व्रिश्चिक आज का तिन मिश्रित फलदाई रहेगा, प्रोफिशनल और पर आज कुछ परिशानी हो सकती है, परन्तु निजी जीवन में आपकी भावनात्मक्ता के कारण आप किसी बड़े तनाव से बच सकते है, आज अपने आपके लिए थोड़ा समय अवाश्य निका करें, जितना समय आप अपने आपको देंगे उतना ही शान्त मसूस करेंगे, प्रोफिशन उतना ही काम लें जितना आप आसानी से कर सकें, किसी को इंप्रेस करने के लिए अपना बोचना बढ़ाए नहीं तो लेने के देने पड़ेंगे, लब रिष्टों में अपनी भाव साथना के साथ साथ कोई शारी रिक्वियायाम जैसे योग भी अवाश्य करें, धनुआ आज का दिन कुछ परेशानियों भरा हो सकता है, भम्यश्य के लिए आज कोई योजना ना बनाए नहीं तो बार में उसमें बहुत फेर अबदल करने पड़ सकते हैं, आज पुरानी गलतियों के कारण परेशानी उठानी पर सकती है, किसी की बात अपने दिल पर ना ले ना ही उसके कारण अपने अहम को बढ़ने दे नहीं तो यह आपके लिए हानिकारक हो सकता है, इससे ना केवल आपके रिष्टों पर असर पड़ेगा बल्कि आपकी सेहत भी खराब हो स परिष्थिती प्रतिकूल हो सकती है, आज किन्तु अपना सहयम बनाए रखे, अपने आपको परिष्थिती के अनुसार ढाल ले, लब, प्रियजन के साथ किसी बात पर तनाव हो सकता है, आज अपना स्वभाव अरियल ना रखे, अपने प्रियजन के दृष्टिकों को मुलाकात हो सकती है जिससे कुछ लेंदेन बाकी हो यदि किसी के लिए मन में करवाहट हो तो उसे माफ़ जरूर करें इससे आपकी सहत बेहतर होगी और आपके कर्म अच्छे होंगे व्यार्थ चिंता ना करें परिस्थिती जल भी अनुकूल ही जाएगी परिस्थिती के प्र थोड़ा इंतजार कर ले तो अच्छा रहेगा प्रोफेशन यदि कोई परिस्थिती आपके अनुकूल नहीं जा रही तो उसके लिए परिशान होने की बजाए उसे कैसे सुधार सकते हैं इस बात पर ध्यान दे नौकरी बदलने का योग बन रहा है लब प्रियाजनों से देव जहवाद विवाद से बचे नहीं तो यह किसी बड़े जग्रे का स्वरूप ले सकता है यदि किसी रिष्टे से आप खुश नहीं है तो उससे भागने की बजाए यह जानने का प्रयास करें किवय रिष्टा आपके जीवन में क्यों आया हिल्थ स्वास्थे सामान मे रहेगा रोग से निजात के लिए निरंतर प्रयास करते रहें मेडिटेशन और अपने इश्व देव की भक्ती से मन को शांती मिलेगी कुम्भा आज काम की बेड़ लाइन पूरी करने में परेशानी हो सकती है दुविधाओं में निरने नाले परिस्थिती के अनुकूल हो करने का इंतजार करें आज विध्यार्थियों को अथिक मियनत करनी पर सकती है अपने लक्षे तक पहुचने के लिए किसी रिष्टे को लेकर परेशान है तो उससे संबंधित निरनय को ना अटाले नहीं तो यह और कष्ट दायक हो जाएगा यगी किसी के लिए मन में तो किसी से सलाह अवाश्य ले लग जिस परिस्थिती से बचने की कोशिश कर रहे हैं उसका जितना जल्दी सामना करेंगे उतना आपके लिए आसान होगा हिल्थ चिंताओं के कारण अपनी सेहत पर असर ना होने दे मेडिटेशन योग और प्राणायाम आपके लिए बहु में भरपूर योग्यता होते हुए भी आप अपना कोशल पूरी तरह से इस्तेमाल नहीं कर पा रहें जिससे मन में असंतोश की भावना होती हैं यदि आपके कुछ सपने हैं तो उन्हें पूरा करने के लिए आज कोई कदम अवाश्य उठाए चाहेवाए कितना ही छोटा ह इससे आपकी उर्जा को उचित बिशा मिलेगी प्रोफेशन यदि अपना व्यवसाय आरंब करना चाहते हैं तो यह उचित समय है अवसर और साधन आसानी से प्राप्त होंगे लब अपने लिए भी थोड़ा समय अवाश्य निकाले अपने परिवार को अपनी जरूर्तों क के बारे में समझाए मेल्थ स्वास्थिय के लिए निरंतर प्रयास करने की आवश्यक्ता है यदि किसी रोग से चूच रहे हैं तो माडर्न चिकत्सा के साथ साथ अल्टरनेट्य चिकित्सा करने के अच्छा फल मिलेगा जल्दरी कबरी होगी